ओके गाइस तो welcome to channel once again this is trade with sujeet. So आज पहले अपन निफ्टी का वीकली एनालिसिस करेंगे, मंथली एनालिसिस करेंगे, डेली एनालिसिस करेंगे और देखेंगे मंडे को फिफ्टीन चार्ट पे किस तरीके से अपन ट्रेड प्लान कर सकते हैं। ओके, सो मंथली मैं ऑलमोस्ट दो से तीन वीक से बोल रहा हूँ मार्केट सत्रह पाँच सौ तक आ सकता है, आ सकता है और आ गया मार्केट। ओके, सो ये थोड़ा सा पहले मैंने सोलह सत्रह अठारह छः सौ या सात सौ के आसपास जब मार्केट था तब मैंने ये सारी बातें करी थी कि मार्केट में एक क्रैश टाइप का सिनेरियो आ सकता है, क्रैश इन द सेंस एक करेक्शन आ सकता है ऑलमोस्ट पंद्रह सौ से लेकर दो हज़ार पॉइंट्स तक का, और वही सारा सिनेरियो अभी चल रहा है। सो अभी देखते हैं अपन थोड़ा सा मंथली चार्ट पे पहले चलते हैं, मंथली कैंडल कहाँ पे आपको कैसी दिख रही है। सो अभी आप मंथली कैंडल को देखोगे तो पहले इसने ये वाली बेरिश कैंडल बनाई। ओके, तो अभी आप मंथली कैंडल को देखोगे तो पहले इसने ये बेरिश कैंडल बनाई, इसके नीचे फिर यहाँ, यहाँ पे अब आपको यहाँ पे कोई सपोर्ट नहीं दिख रहा होगा जब तक यहाँ पे नहीं आता मार्केट। तो मंथली कैंडल के हिसाब से मार्केट के पास सत्रह हज़ार से लेके सोलह आठ सौ तक का स्कोप अभी भी बच जाता है, बिकॉज यहाँ पे कोई सपोर्ट नहीं है। अभी देखो यहाँ पे लास्ट फाइट हुई थी, यहाँ पे बुल्स भी थे और बियर्स भी थे, मतलब बायर और सेलर दोनों का स्कोप था। अभी यहाँ पे मार्केट के पास कुछ नहीं है, यहाँ पे अब मार्केट को फिर से कोई जहाँ पे फाइटिंग हुई है वो वाला सिनेरियो मिलेगा, जहाँ पे सेलर्स एंड बायर्स की फाइटिंग हुई है। तो यहाँ से अभी भी मार्केट के पास चार पाँच सौ पॉइंट का सिनेरियो बच जाता है। ओके, नीचे की साइड तो सोलह आठ सौ से लेकर सत्रह हज़ार के आसपास मार्केट आ सकता है मंथली बेसिस। और जब तक मार्केट अब इस जोन के ऊपर, मतलब यहाँ पे जहाँ पे अपन को बायर्स मिले थे और यहाँ पे कोई बायर्स की फाइटिंग दिख नहीं रही है, तो जब तक मार्केट अब अठारह हज़ार से लेकर अठारह एक सौ के ऊपर एक मंथली कैंडल क्लोज नहीं करता तब तक मार्केट थोड़ा सा बियरिश ही रहने वाला है। इन मंथली बेसिस बात कर रहा हूँ मैं। ओके, सो ये अपन को सिनेरियो देखना पड़ेगा कि मंथली कैंडल पूर्ण रूप से नेगेटिव बन चुकी है और यहाँ पे मार्केट को इससे पहले कोई सपोर्ट दिख भी नहीं रहा है। तो मार्केट अगर यहाँ से नीचे निकलना शुरू करता है, अब ऐसा नहीं होगा कि ये मंथली कैंडल की बात हो रही है तो डेली बेसिस पे अपन को बाउंस भी आएंगे और पुलबैक्स भी आएंगे, थोड़ा टाइम पास भी चलेगा, लेकिन इन द एंड मार्केट सोलह आठ सौ से लेकर सत्रह हज़ार तक आ सकता है। ओके, सो मंथली बेसिस पे अभी मार्केट पूर्ण रूप से बेयरिश हो चुका है और मार्केट सोलह आठ सौ से लेकर सत्रह हज़ार तक आ सकता है। ओके, अभी चलते हैं अपन वीकली बेसिस पे। तो बात करें अगर वीकली बेसिस की, तो वीकली बेसिस पे भी मार्केट अपन को थोड़ा सा सेलिंग वाला ही दिख रहा है, बिकॉज यहाँ पे मार्केट इतने दिनों से रेंज मैंने लास्ट वीक बोली थी अपन एक लॉट से ही प्लान करेंगे, जब भी ये पोजीशन कटेगी तब अपन भले से एक लॉट से जाएं, लेकिन एक लॉट पे अपन को ऑलमोस्ट तीन चार सौ पाँच सौ मोमेंटम मिल सकता है। तो सत्रह आठ सौ से लेके सत्रह पाँच सौ तक मार्केट में तीन सौ पॉइंट का मोमेंटम मिला होगा। अगर कोई ट्रेल कर रहा है तो अभी भी कर सकता है, बिकॉज एज सच कोई दिक्कत नहीं है फिलहाल के लिए। बजट पे देखते हैं क्या होता है। ओके, लेकिन अभी भी उसके लिए एक से दो दिन बाकी है। तो ये वाली चीज़ें होती हैं कि जब मार्केट में अपन को अच्छा पैसा बनाने का होता है, बिकॉज मार्केट दिख रहा था तीन से पाँच वीक मार्केट में रेंज चालू थी और ये रेंज कभी तो कटेगी और जिस दिन कटेगी तो मार्केट में इसी तरीके से कटती। अब ये ऊपर की साइड करती तब भी मोमेंटम थोड़ा सा इसी तरीके का आता, मार्केट सीधा अपन को अठारह पाँच सौ से लेकर अठारह छः सौ के आसपास ही दिखता। अभी नीचे कटी है तो सत्रह पाँच सौ से लेकर सत्रह चार सौ तक दिख रहा है मार्केट। तो कोई बात नहीं है, वीकली बेसिस पे ही मार्केट थोड़ा सा अभी के लिए सेलिंग वाला ही दिख रहा है।
और अभी अपन एक वीकली बेसिस पे अगर थोड़ा सा अपन सेलिंग बाइंग के बारे में अगर सोचते हैं तो बाइंग अपन को जब तक मार्केट इस रेंज के ऊपर अगेन नहीं निकलता तो अपन तब तक अपन बाइंग के बारे में नहीं सोच सकते। यहाँ पे ऑलमोस्ट बहुत ज़्यादा फाइटिंग हुई थी, तो जब तक मार्केट इस रेंज के ऊपर नहीं निकलता वीकली बेसिस पे तब तक अपन थोड़ा सा बायसनेस निगेटिव ही रखेंगे। ऑलमोस्ट अठारह हज़ार तक की ये रेंज बनेगी अपनी। अठारह हज़ार के जब तक वीकली बेसिस से मार्केट नीचे है तब तक अपन एज अ पोजिशनल बाइंग के लिए नहीं जा सकते। और अठारह हज़ार is the major major mountain हो जाएगा मार्केट को चढ़ने, बिकॉज मार्केट ने तोड़ने में भी समय लगाया ना, सत्रह आठ सौ से लेके ये अठारह हज़ार वाली रेंज में बहुत टाइम पास किया मार्केट ने। तो जब भी मार्केट अब सत्रह आठ सौ से लेके अठारह हज़ार के आसपास जाएगा तो वहाँ से मार्केट को एक रिजेक्शन मिलने वाला है। ओके, तो अभी जब तक इस रेंज के ऊपर नहीं जाता तब तक अपन पोजिशनली इंडेक्स में बाइंग के बारे में नहीं सोचेंगे, और जब तक इसके ऊपर नहीं जाता तब तक अपन स्टॉक स्पेसिफिक स्टॉक स्पेसिफिक जो पोजीशन है वो भी थोड़ा सा अपन लाइटर बनाएंगे, या फिर सिर्फ थोड़ा बहुत तीन से चार परसेंट दो परसेंट या फिर रेजिस्टेंस पे जाएगा तो अपन ब्रेकआउट करना सोच के अपन वहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग का सोचेंगे। ओके, और तो ये सारे सिनेरियो मार्केट में चलेंगे। यहाँ पे ब्रेकआउट फेल होते हुए देखेंगे अपन को, रेजिस्टेंस पे सेलिंग आती हुई दिखेगी Stocks में भी, तो ये सारे Stocks में ये चीज़ें भी दिखेंगी बिकॉज मार्केट ही वो अपने रेजिस्टेंस के सपोर्ट के नीचे ट्रेड ट्रेड कर रहा है। तो जब तक अठारह हज़ार से लेकर सत्रह आठ सौ वाली इस रेंज के ऊपर जब तक मार्केट एक वीकली क्लोजिंग नहीं देता तब तक अपन बाई के बारे में नहीं सोच सकते। अपन को पुल बैक मिलेंगे वो डेली बेसिस पे मिलेंगे, उनकी बात भी करूँगा अभी डेली एनालिसिस में। ओके, और अगर बात करें सेलिंग टाइप की तो सेलिंग में देखो अभी मार्केट सत्रह छः सौ के आसपास दिख रहा है। अभी मार्केट को जो सपोर्ट मिलने वाला है वो पहला सपोर्ट अपन को मिलेगा वीकली बेसिस पे सत्रह दो सौ से लेकर सत्रह दो सौ पचास के आसपास। यहाँ पे मार्केट को पहला सपोर्ट मिलेगा, जहाँ पे जब भी मार्केट सत्रह दो सौ से लेकर सत्रह दो सौ पचास के नीचे एक वीकली क्लोजिंग करता है, अब वो इस वीक करे या नेक्स्ट वीक करे, जब भी करेगा तब अपने पास ऑलमोस्ट सत्रह हज़ार से लेकर सोलह आठ सौ तक के लेवल खुल जाएंगे, बिकॉज फिर मार्केट के पास यहीं पे सीधा सपोर्ट मिलेगा इन वीकली बेसिस। पहला सपोर्ट यहाँ पे मिलेगा जो कि सत्रह दो सौ के आसपास बन जाएगा, इसके नीचे फिर मार्केट यहाँ तक आने का ट्राई करेगा। तो वीकली बेसिस पे भी अपने पास पहले ये लेवल रहेगा जो कि ऑलमोस्ट सत्रह दो सौ पचास से लेकर सत्रह दो सौ तक का बनेगा, इसके नीचे फिर मार्केट यहाँ तक आने का ट्राई करेगा, बिकॉज फिर मार्केट को सीधा सपोर्ट यहीं पे मिलने वाला है। ओके, सो ये सारे लेवल मार्केट टेस्ट कर सकता है आने वाले अपकमिंग वीक्स में सोलह आठ सौ से लेकर सत्रह हज़ार, लेकिन उसके पहले मार्केट सत्रह दो सौ पचास के नीचे की एक क्लोजिंग नीडेड रहेगी ऑन अ वीकली बेसिस। तो वीकली बेसिस पे भी मार्केट अभी के लिए सेल टाइप का ही दिख रहा है और इस तरीके से मार्केट ने स्टैंड लाइन को भी कट किया है, तो अभी जब भी ऊपर जाएगा फिर यहाँ से रिजेक्शन लेगा तो एक अच्छा सेलिंग का सिनेरियो अपन को मिल सकता है। ओके, अभी चलते हैं सीधा डेली बेसिस पे। ओके, सो डेली बेसिस पे दो तीन चीज़ें हैं जो मुझे आपको दिखानी है। देखो मैंने अभी कुछ दिनों पहले ऑलमोस्ट बियरिश इंगल्फिंग बनी थी मार्केट में ऑलमोस्ट चौबीस अक्टूबर के आसपास, तब मैंने ये बताया था कि किसको किस तरीके से इसको ट्रेड करना है, और मैंने ये भी कहा था कि ये ज़रूरी नहीं है आज ही कट जाएगी ये बियरिश इंगल्फिंग, और वही हुआ, मार्केट ने इसको कभी काटा नहीं और इसके ऊपर मार्केट निकल गया था। ओके, मैंने सारे एग्जांपल्स के रूप में आपको प्लेलिस्ट में जाओगे वीडियो मिल जाएगी बेरिश की कैसे ट्रेड करें। ओके, सो वहाँ पे जब मार्केट, मैंने कहा था जब भी मार्केट इसके नीचे की एक क्लोजिंग देता है तब फिर वहाँ से अपने टारगेट खुल जाएंगे ऑलमोस्ट वन रेशियो टू तक के, तो मिनिमम टारगेट रखना ही है अपन को। तो इस कैंडल का हाई कितना है, इस कैंडल का हाई है ऑलमोस्ट सत्रह आठ सौ ग्यारह और इस कैंडल का लो कितना है सत्रह छः सौ तीस, ऑलमोस्ट दो सौ पॉइंट है और दो सौ पॉइंट ही नीचे मानने के वन रेशियो टू अपना गिन के चलेंगे। और इसके, इसकी क्लोजिंग कितनी थी, ऑलमोस्ट लो छः सौ सैंतीस का था और मार्केट ने क्लोजिंग दी सत्रह छः सौ की आपको इस, इस डेली बेसिस पर जो हमने कल क्लोजिंग दी है सत्रह छः सौ की दी है, मतलब इस कैंडल के नीचे की अपन को क्लोजिंग मिल चुकी है। सो यहाँ से अपन को अब ये बियरिश इनगल्फिंग ट्रेड एक्टिव होती है और यहाँ पे इसका एसएल अपना ऑलमोस्ट इस कैंडल के हाई पे होना चाहिए जो कि सत्रह आठ सौ दस का होना चाहिए और टारगेट अपने ऑलमोस्ट इसका डबल रखना चाहिए। तो टारगेट डबल कितना रहेगा अपना, ऑलमोस्ट सत्रह दो सौ पचास के आसपास रहना चाहिए बिकॉज वहाँ तक अपने पॉइंट्स पूरे होने चाहिए। ओके, तो इस तरीके से ये ट्रेड एक्टिव अब हो चुकी है। तो बेयरिश इंगल्फिंग जो मार्केट ने बनाई थी पच्चीस अक्टूबर को, अब मार्केट ने इसके नीचे क्लोजिंग दे दी है। तो यहाँ से अपन ऑलमोस्ट और तीन सौ से साढ़े तीन सौ चार सौ पॉइंट तक का करेक्शन मार्केट में एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जिसका पहला सपोर्ट अब उनको ऑलमोस्ट सत्रह दो सौ से लेके सत्रह दो सौ पचास के आसपास मिलना चाहिए। ओके, सो ये कभी मार्केट में ऐसा नहीं होता कि कोई चीज़ हो चुकी है तो उसी टाइम होनी चाहिए। अभी तो उस टाइम तो ये सबको दिख रही थी कि बेयरिश इंगल्फिंग मार्केट में बन गई है, अब सबको ट्रेड करना था उस टाइम सबको बेयरिशनेस दी। तब मैंने उस टाइम पे बताया था, मैंने एग्जांपल्स भी दिखाए थे आपको, पास्ट एग्जांपल्स, कि मार्केट में हो सकता है ये अभी ऊपर निकल जाए फिर कभी दोबारा आके काटे, और जब काटेगा तब इसके टारगेट मिल जाएंगे। तो यही चीज़ें थी। अब ये इसने अब काटी है तो मार्केट हो सकता है अब इसके टारगेट नीचे की साइड दे दे, जो कि सत्रह दो सौ से दो सौ पचास तक के होते हैं, बिकॉज इसके नीचे की अपन को जो क्लोजिंग मिलनी थी वो मिल चुकी है। तो ये ट्रेड एक्टिव होती है और इसका एसएल होना चाहिए सत्रह आठ सौ से लेकर सत्रह आठ सौ पचास के आसपास। ओके, सो जब भी मार्केट अब हो सकता है एक पहले डेली बेसिस पे एक पुल बैक ले, ऊपर की साइड निकले, यहाँ पे जाए, फिर यहाँ पे एक रेजिस्टेंस सेट करे, फिर यहाँ पे निकले, तो एक अपन को अच्छा सेलिंग का सिनेरियो मिल सकता है। तो डेली बेसिस की अगर बाई करें तो पहले बाई का सिनेरियो देखते हैं। तो बाई एक अगर सत्य को बाई करना है कि नहीं ये आपके ऊपर है, मैं बता रहा हूँ मार्केट में बाउंस कहाँ तक आ सकता है। तो जब भी मार्केट सत्रह छः सौ साठ के ऊपर के एक क्लोजिंग देता है तो वहाँ से मार्केट सत्रह सात सौ पचास से सत्रह आठ सौ पचास तक के लेवल्स ओपन होते हैं। और मेरे लिए ये सिनेरियो क्या रहेगा, मेरे लिए ये सिनेरियो रहेगा कि यहाँ पे मार्केट अगर जाता है इन पुल बैक में, बिकॉज गिरा काफ़ी तेज़ी से है, तो मार्केट में दो सौ ढाई सौ पॉइंट की रिकवरी आ सकती है। लेकिन आपको क्या देखना है, सत्रह आठ सौ पचास के आसपास वहाँ पे एक पंद्रह मिनट तीस मिनट है, एक घंटे की कैंडल में कोई रेड कैंडल मिलती है, फिर मार्केट प्राइस एक्शन मार के कुछ नेगेटिव सिनेरियो दिखता है, कोई सेटअप अपना काम करता है, तो वहाँ से अपन सेलिंग के बारे में सोच सकते हैं, बिकॉज ये रेंज, रेंज एक अच्छा सेलिंग सिनेरियो, अच्छी सेलिंग एरिया बनेगा। सत्रह सात सौ पचास से लेकर सत्रह आठ सौ पचास के आसपास मार्केट जब भी आता है तो वहाँ पे एक अच्छा सेलिंग फिगर बन सकता है, बिकॉज अपन ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते मार्केट इस तरीके से गिरा और इस तरीके से रिकवर कर जाए। मार्केट को रिकवरी भी करनी है तो मार्केट पहले यहाँ जाएगा, फिर यहाँ आएगा, फिर यहाँ पे इस तरीके से कुछ पैटर्न बनाएगा, फिर यहाँ पे कंसोलिडेशन करेगा, देन फिर निकल सकता है। अभी अपन इस तरीके यहाँ पर जब भी जाएगा मार्केट तो यहाँ पर रेजिस्टेंस सेट करने वाला है। और ये रेंज अपनी कौन सी बन रही है? ये रेंज अपनी वही बन रही है जो मैं बता रहा हूँ। एक मिनट इसका मैं दिखाता हूँ आप लोगों को। ये रेंज अपनी पहले नहीं सत्रह आठ सौ से लेके सत्रह आठ सौ पचास के आसपास की रेंज है। जब भी मार्केट इस रेंज में जाएगा बिकॉज़ यहाँ पे अच्छा सेलिंग का सिनेरियो अपन को मिल सकता है। बिकॉज़ इस रेंज को काटने में मार्केट ने काफ़ी ज़्यादा समय भी लगाया है। ओके सो बाउंस आ सकता है यहाँ तक, लेकिन उस बाउंस में बाई करना है अपन को या सेल ये अपन को देखना पड़ेगा। तो सत्रह छः सौ साठ के ऊपर जब भी मार्केट क्लोज करता है, तब फिर मार्केट के लिए ऑलमोस्ट सत्रह सात सौ पचास से सत्रह आठ सौ पचास तक जाने का रास्ता ओपन होता है। इस यहाँ तक तो अपन को एक से दो दिन में मार्केट आ, आता हुआ दिख सकता है। इसके ऊपर कुछ होगा तो मैं डेली एनालिसिस रोज़ करता ही तो मैं उसकी बात ज़रूर करूँगा। ओके तो यहाँ पर फ्रेश शॉर्ट भी बनाए जा सकते हैं और कुछ सेलिंग का सिनेरियो दिखता है। ओके तो यहाँ तक मार्केट अपने लिए सेल ऑन राइस का ही मार्केट रहेगा। ओके सेल ऑन राइस का मार्केट रहेगा सत्रह आठ सौ पचास के नीचे नीचे तक। ओके अभी अपन बात करते हैं सेलिंग की। तो सेलिंग के लिए अभी मार्केट जहाँ पे सत्रह छः सौ पे है, सत्रह पाँच सौ की एक क्लोजिंग मिलती है। अगर इसके नीचे एक क्लोज करता है मार्केट तो फिर मार्केट डेली बेसिस पे पहले सत्रह चार सौ बीस, सत्रह चार सौ बीस से लेकर सत्रह तीन सौ तीस तक आने का ट्राई करेगा। ये मार्केट के पहले टारगेट बनेंगे सत्रह चार सौ बीस से लेकर सत्रह तीन सौ तीस तक। और इसके नीचे फिर मार्केट एक क्लोज करता है तो फिर मार्केट ऑलमोस्ट सत्रह दो सौ पचास तक आने का ट्राई करेगा। ओके, जहाँ पे मार्केट को वीकली बेसिस पे भी पहला सपोर्ट बनेगा और इसके नीचे जब भी वीकली क्लोजिंग होती है तब फिर मार्केट सत्रह आठ सत्रह हज़ार से लेकर सोलह आठ सौ तक आ सकता है। ओके, सो ये सारी बातें देखनी रहेंगी अपन को। हो सकता है बजट पे थोड़ा बहुत रिकवरी विकवरी कर दे और यहाँ पे कोई रेजिस्टेंस हिट करते हुए देखे और फिर निकले तो एक अच्छा सेलिंग सिनेरियो बन सकता है। और बाइंग होगी तो अच्छी खासी बाइंग इसके ऊपर थोड़ा सा सस्टेन करेगा मार्केट, फिर ऑलमोस्ट मार्केट अठारह एक सौ तक जाना का ट्राई करेगा और इसके ऊपर फिर नेक्स्ट मेजर मार्केट में रैली आएगी। ओके, सो अभी के लिए बाइंग पे थोड़ा सा कम फोकस करते हैं अपन और वेट करेंगे कि एक पुल बैक अच्छा आए दो सौ ढाई सौ पॉइंट का, वहाँ पे अपन फ्रेश सेट शॉर्ट कर सकते हैं। ओके, सो ये तो रही बात मार्केट की डेली बेसिस पे। अभी देखते हैं फिफ्टीन मिनट्स चार्ट पे मंडे को किस तरीके से ट्रेड प्लान कर सकते हैं। ओके, सो फिफ्टीन मिनट्स चार्ट पर सिंपल रखेंगे। अभी के लिए मैं सोचूंगा थोड़ा सा भी मार्केट एक बार ऊपर की तरफ सिनेरियो दे दे तो, लेकिन बाई अपन को करना है। ऑलमोस्ट पहली जो फाइटिंग दिख रही है अपन को बाइंग्स की, तो वो ऑलमोस्ट यहाँ पे कहीं दिख रही है, तो सत्रह छः सौ अस्सी इज़ द लेवल जिसके ऊपर ही अपन पहला ट्राई करेंगे। ओके, सत्रह छः सौ अस्सी के ऊपर एक फाइव मिनट कैंडल क्लोज होती है तो फिर मार्केट में ऑलमोस्ट सत्रह सात सौ अस्सी से लेके सत्रह आठ सौ तक का एक पुल बैक आ सकता है। सत्रह सात सौ अस्सी से लेके सत्रह आठ सौ तक मार्केट जा सकता है। और अगर सत्रह आठ सौ के ऊपर एक मार्केट डेली क्लोज करता है तो फिर मार्केट ऑलमोस्ट सत्रह आठ सौ साठ से लेके सत्रह आठ सौ पचासी, सत्रह आठ सौ साठ से लेके सत्रह आठ सौ पचासी, ये मार्केट के फिफ्टीन मिनट चार्ट पर लेवल्स निकल के आएंगे। ओके, जहाँ तक मार्केट इस रेंज जहाँ तक मार्केट इसके अपर रेंज में पहुँच जाएगा सत्रह आठ सौ पचास से सत्रह आठ सौ पचासी वाली रेंज में, तो ये मार्केट की अपर रेंज हो जाएगी। ओके, सो मार्केट में एक पुल बैक आएगा तो वो किस तरीके से आएगा बता दी मैंने, सत्रह छः सौ अस्सी के ऊपर सत्रह छः सौ अस्सी, सत्रह छः सौ पचासी को फाइव मिनट कैंडल क्लोज होती है, देन सत्रह सात सौ अस्सी से लेकर सत्रह आठ सौ तक, और उसके ऊपर फिर सत्रह आठ सौ साठ से लेकर सत्रह आठ सौ पचासी तक मार्केट जा सकता है। ओके, इन इंट्राडे बेसिस बात कर रहा हूँ मैं। और अगर बात करें सेलिंग की तो अभी अपन फ्रेश शॉर्ट करेंगे ऑलमोस्ट सत्रह पाँच सौ के नीचे ही, तो बिकॉज यहाँ पे मार्केट थोड़ा सा ट्राई कर रहा है तो यहाँ पे अपन फ्रेश शॉर्ट इसके नीचे करेंगे तो सत्रह पाँच सौ के नीचे ही एक फ्रेश शॉर्ट बनेगा अपना। एक फाइव मिनट कैंडल क्लोज होती है, अपन शॉर्ट कर सकते हैं और पहला टारगेट बनाएंगे सत्रह चार सौ बीस का, और उसके नीचे फिर मार्केट सत्रह तीन सौ पचास से सत्रह तीन सौ तीस तक आने का ट्राई करेगा। ओके, सत्रह तीन सौ पचास से सत्रह तीन सौ तीस, और उसके नीचे फिर सत्रह दो सौ सत्तर से सत्रह दो सौ सत्तर से ऑलमोस्ट सत्रह दो सौ सत्तर से लेकर सत्रह दो सौ पचास तक मार्केट इंट्राडे में ट्राई कर सकता है। लेकिन मैं सोच रहा हूँ एक छोटा मोटा तो पुल बैक आ सकता है यहाँ से। अब उस पुल बैक को अपन को बाई करना है, अपन वेट करेंगे, ऊपर जाएगा तो सेल करेंगे। ये सारी चीज़ें अपन को देखनी रहती हैं। I am waiting के एक पुल बैक आएगा देन फिर शॉर्ट करेंगे, बाइंग के बारे में नहीं सोचूंगा, बट वेट करूँगा पुल बैक का। ओके, फ्रेश शॉर्ट यहाँ पे थोड़ा सा रिस्की हो सकता है बिकॉज अगर मार्केट यहाँ से गैप डाउन हो जाता है थोड़ा सत्रह चार सौ के आसपास तो वहाँ से भी रिकवरी आ सकती है। और अगर यहाँ से थोड़ा बहुत ऊपर जाके सत्रह छः सौ साठ, सात सात सौ के आसपास कोई निगेटिव सिनेरियो मिलता है तो वहाँ से अपन सेलिंग के बारे में सोच सकते हैं। ओके, सो ये तो रही बात मार्केट की। अभी देखते हैं कुछ Stocks जो कि अपने वीकली बेसिस वाले रहेंगे। ओके, सो पहला स्टॉक जो रहेगा वो अपना reliance ही रहेगा। तो reliance इज़ लाइक कि मैंने बोला था कि तेईस सौ अस्सी पे इस पर एक सपोर्ट बन सकता है, यहाँ तक तो मार्केट आ सकता है। उसके बाद फिर मार्केट को ऑलमोस्ट तेईस सौ दस के आसपास ही मेजर सपोर्ट बनेगा और इसका ऑलमोस्ट लो भी लगा है तेईस सौ ग्यारह का और लेवल अपना तेईस सौ ग्यारह का ही था। ओके, सो यहाँ पे अब मार्केट देखो अपन सोचने को सोच सकते हैं कि यहाँ से reliance चला जाएगा, लेकिन अपन को थोड़ा सा कॉमन सेंस भी यूज़ करना चाहिए। reliance कब से गिर रहा है? ऑलमोस्ट छब्बीस सौ से लेके तेईस सौ आ गया, तीन सौ पॉइंट reliance आ गया और without any much good recovery. Okay, so अभी अपन सोच सकते हैं कि यहाँ से reliance फिर गिर सकता है। आई एम नॉट सेइंग कि नहीं गिर सकता, बट यहाँ से इस पर एक छोटा मोटा रिवर्सल आ सकता है। आई एम एक्सपेक्टिंग कि एक छोटा मोटा रिवर्सल आ जाए तेईस सौ अस्सी, चौबीस सौ तक, चौबीस सौ तीस तक reliance चला जाए। सो कोई भी बड़ी बात नहीं होती है और यहाँ तक reliance आराम से जा सकता है। और यहाँ पे फ्रेश शॉर्ट नहीं सो-, सोच सकते reliance में। और जब reliance थोड़ा सा ऊपर जाएगा तो मार्केट भी थोड़ा सा ऊपर जाएगा एंड देन फिर से नीचे निकलेगा, तभी कुछ हो सकता है। थोड़ा सा आपको मंथली चार्ट टिक करा देता हूँ मैं reliance का, बिकॉज यहाँ से आपको समझ में नहीं आ रहा होगा। मेजर मेजर लेवल है यहाँ पर reliance का, मेजर। यहाँ से अभी किस लोगों को डबल टॉप दिख रहा है, डबल टॉप मेरे को भी दिख रहा है कि डबल टॉप बन गया, इसका ब्रेकडाउन होता है, लेकिन ब्रेकडाउन एक बार में नहीं होता। आप लोग ये नहीं देख रहे दो मंथ से लगातार reliance गिर रहा है, तो मंथली चार्ट्स और वीकली चार्ट्स में ये ओवरसोल्ड हो रखा होगा। तो ये सारी चीज़ें भी होती हैं देखने लायक कि अभी जब तक तेईस सौ के ऊपर ऊपर है रिलायंस, तब तक अपन एज सच इसमें अब निगेटिविटी फ्रेश नहीं बनाएंगे और एक पुल बैक का वेट करो एंड then फिर से कभी आता है नीचे तब सोच सकते हैं। और यहाँ पे तेईस सौ का एक इम्पोर्टेंट सपोर्ट है, जब तक इसके ऊपर ऊपर रिलायंस है, मच निगेटिविटी ना फैलाएं <laughs> या फिर ना रखें दिमाग में और ये ना सोचें कि यहाँ से रिलायंस और नीचे चला जाएगा। ओके, और रिलायंस में एक बाउंस आ सकता है तेईस सौ अस्सी से लेकर चौबीस सौ तक, जो रिलायंस को पुल बैक देगा और साथ ही साथ निफ्टी में भी एक पुल बैक एक्सपेक्ट कर सकते हो। जब भी तेईस सौ के नीचे एक डेली क्लोज करता है तब मेजर ब्रेकडाउन रिलायंस में आएगा। ओके, radicokhaitan हज़ार पचास का सपोर्ट था, एक दिन नीचे गया, अभी इसको ऊपर ही ट्रेड कर रहा है, ग्यारह सौ के ऊपर नेक्स्ट मोमेंटम है और one thousand is the major support के रूप में काम, काम करेगा। तो इस लेवल को थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं, वन जीरो सिक्स जीरो कर देते हैं, जिसके ऊपर एक मार्केट मोमेंटम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और इस लेवल को अपन यहीं पे रखा रहने देते हैं, हज़ार दस का एक मेजर सपोर्ट बन जाएगा। ओके, और अब की बार अगर ये ग्यारह सौ के ऊपर निकलता है तो ऑलमोस्ट ग्यारह सौ पचास से लेके बारह सौ तक भी जाने का ट्राई करेगा। ओके, सो kalyanjewellers अब बताओ, मैंने लास्ट वीक से लास्ट वीक बात करी थी कि अब की बार ये आएगा नीचे तो एक सौ सत्रह अठारह की सपोर्ट तो मैंने हटाया था, मैंने कहा इसके बार काटेगा भी और नीचे भी जाएगा। नीचे गया अभी एक सौ ऑलमोस्ट अपने इस लेवल्स के आसपास से। तो यही मैं कह रहा हूँ मंथली के निफ्टी के चार्ट में भी कि देखो यहाँ पे जब मार्केट गिरना शुरू हुआ ना तो यहाँ पे मार्केट के पास कोई सपोर्ट ही नहीं था, यहाँ पे अपन को कहीं बुल्स एंड बियर्स की फाइटिंग ही नहीं थी, तो मार्केट के पास सीधा आना था। यही मंथली चार्ट्स में भी दिख रहा है। तो यहाँ पे क्या है, अगर kalyanjewellers निकला तो यहाँ पर कोई भी सपोर्ट नहीं था जब तक यहाँ तक नहीं आता, तो यहाँ तक आया kalyanjewellers, तो फिर यहाँ से फिर थोड़ा सा रिवर्सल दिखा रहा है। एक सौ पंद्रह के ऊपर ही फोकस में डालेंगे और एक सौ पच्चीस से चौबीस, एक सौ चौबीस के ऊपर नेक्स्ट मोमेंटम आएगा और मेजर सपोर्ट जो बनेगा इसका वो नाइन्टी फाइव के आसपास बनेगा। ओके, सो ये वाले जोन अपना इसका मेजर सपोर्ट बनेगा। Okay, lindeindia is like बत्तीस सौ इसका मेजर सपोर्ट है, वहीं पे ऑलमोस्ट मेरे सपोर्ट के आसपास ही लगाया है अपने सपोर्ट के आसपास, और मोमेंटम जो इसमें आएगा ऑलमोस्ट चौंतीस सौ के ऊपर ही अब मोमेंटम आएगा। सो चौंतीस सौ इज़ द मेजर हर्डल बनेगा अभी के लिए, और सपोर्ट के आसपास से छोटा मोटा बाउंस आ सकता है और रेजिस्टेंस पे इसमें प्रॉफिट बुक करके निकलना भी इंपॉर्टेंट रहेगा। globus spirit is like weak ही है, ऑलमोस्ट आठ सौ चालीस का लेवल दिया था, वहाँ तक गया, फिर रिवर्सल आ रहा है। सो इज़ लाइक वीक है अभी, सत्रह सात सौ अस्सी is the last hope for this stock, और जब भी आठ सौ पचास से आठ सौ साठ के ऊपर क्लोज करता है तभी इसको फोकस में डालेंगे। Sterlite Tech is looking good as of now because market के मार्केट देखो, मार्केट वीक होता है तो सारे स्टॉक गिरते हैं, ऐसा कुछ नहीं होता कि एक गिरेगा नहीं दूसरा गिरेगा नहीं, सारे गिरते हैं, कम ज़्यादा हो जाता है बस। तो स्टरलाइट टेक इज़ लाइक एक सौ पैंसठ के आसपास सपोर्ट था, नीचे आया एक सौ सड़सठ का लो लगाया, फिर भाग गया और ऊपर एक सौ इक्यासी के आसपास रेजिस्टेंस भी ले रहा है। सो अपना लेवल इंटैक्ट रहेंगे, एक सौ बयासी के ऊपर एक क्लोज करता है तो एक सौ नब्बे से बानवे तक जाएगा और एक सौ बानवे के ऊपर ही नेक्स्ट मोमेंटम आएगा। Okay, one ninety two is the level जिसके ऊपर इसमें नेक्स्ट मोमेंटम आएगा, बिकॉज इस लेवल को इसने काफ़ी बार रिटेस्ट कर लिया। ओके, सो वन नाइन्टी टू के ऊपर ही फोकस डालेंगे या फिर नीचे वन सिक्सटी फाइव के आसपास सपोर्ट मिलता है तब फोकस में डाल सकते हो। ओके, सो पॉलीकैब इंडिया छब्बीस सौ चालीस के आसपास फोकस में डाला था, वहाँ से ऑलमोस्ट अट्ठाईस सौ पचास तक गया, फिर थोड़ा सा रिटेस्ट कर रहा है, कंसोलिडेशन कर रहा है बोल सकते हैं। और छब्बीस सौ अस्सी से लेकर सत्ताईस सौ इसका मेजर सपोर्ट बनेगा। इस रेंज को थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं, इस रेंज को यहाँ पे लगा देते हैं और सत्ताईस सौ इसका जो मेजर सपोर्ट बनेगा और अट्ठाईस सौ पचास के ऊपर ही नेक्स्ट मोमेंटम आएगा। ओके, सो इस लाइन को हटा देते हैं और सत्ताईस सौ इसका मेजर सपोर्ट और अट्ठाईस सौ पचास के ऊपर नेक्स्ट मोमेंटम आएगा। ओके, सो अच्छा स्टॉक है पॉलीकैब इंडिया, लेकिन अभी थोड़ा कंसोलिडेशन कर रहा है as of market condition. Okay, Sharda Cropchem अभी अब बताइए चार सौ नब्बे के ऊपर इसको बोला था नेक्स्ट मोमेंटम आया, चार सौ नब्बे के ऊपर इसने ऑलमोस्ट हाई लगाया पाँच सौ तीस का। अब अपने टारगेट पूरे होते हैं एट टू टेन परसेंट के स्विंग अपन को निकल जाना चाहिए, बिकॉज मैं तो स्विंग प्ले करता हूँ और swing is like good because दो से तीन से दो से तीन परसेंट का स्टॉप लॉस और छः से आठ परसेंट के target is looking good, because market में जब सिनेरियो चेंज होता है तो सारे Stocks दो दो हज़ार वाले हज़ार पे आ जाते हैं, इसलिए स्विंग करते रहो। और जो investment होती है वो बल्क में नहीं होती, धीरे धीरे करके होनी चाहिए। मेरा तो सिनेरियो ये कहता है, बाकी तो सारे लोगों का अलग अलग रहता है, बट मैं थोड़ा स्विंग पे ज़्यादा फोकस करता हूँ। ओके, सो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स बी के पच्चीस सौ चालीस के ऊपर ही फोकस डालना था, इसका हाई लगा है पच्चीस सौ इकतालीस, वहीं से रिवर्सल आ रहा है। चौबीस सौ बीस is the last hope for Hindustan Aeronautics. जब पच्चीस सौ चालीस के ऊपर ही क्लोज करता है तब नेक्स्ट मोमेंटम इसमें एक्सपेक्ट कर सकते हो। Okay, so Tata Steel is like ठीक है, एक सौ पंद्रह के आसपास इसका सपोर्ट है, जब भी नीचे आता है एक सौ पंद्रह के आसपास ही फोकस में डालेंगे और ब्रेकआउट में ज़्यादा फोकस नहीं डालूंगा और एक सौ दस इसका मेजर सपोर्ट बनेगा। ओके, एक सौ पंद्रह से एक सौ दस के आसपास आता है तब इसको फोकस में डाल सकते हैं। टाटा कम्युनिकेशन रिजल्ट्स ठीक आए थे इसके, बट थोड़ा सा कमेंट्री जो थोड़ी सी ऊपर नीचे हो गई है, तो कोई दिक्कत नहीं है। बारह सौ के आसपास इसका इंपॉर्टेंट मेजर डू और डाई लेवल है, जब तक इसके आसपास आता है तब फोकस में डाल सकते हैं और तेरह सौ पचास के आसपास आता है प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं। ओके, रेमंड इज़ लाइक ठीक है स्टॉक, लेकिन अभी थोड़ा सा नीचे आ सकता है। बोला था पंद्रह सौ पचास के ऊपर एक क्लोज करता है तभी नेक्स्ट मोमेंटम आएगा, वहीं से रिवर्सल ले रहा है बार बार। और अगर बात करें नीचे की तो चौदह सौ बीस के नीचे अगर ये जाता है, जो कि इसका मेजर सपोर्ट लेवल भी बनाए रखा है, तो आने वाले समय में तेरह सौ से लेकर ऑलमोस्ट बारह सौ पचास तक भी आ सकता है, बिकॉज फिर इसके लिए कोई इंपॉर्टेंट सपोर्ट बनेगा नहीं बीच में। तो चौदह सौ is the major support level जो इसको देखना चाहिए, इसके नीचे इसको किसी भी केस में आना नहीं चाहिए। वहाँ तक ही आया पहले और यहाँ से रिवर्सल भी दिखा रहा है और पंद्रह सौ अस्सी से लेकर सोलह सौ के ऊपर ही नेक्स्ट मोमेंटम इसमें आएगा। ओके, सो अभी के लिए थोड़ा सा इग्नोर करेंगे इस स्टॉक को। नेक्स्ट स्टॉक रहेगा वो रहेगा अपना अल्कार्गो लॉजिस्टिक। गुड स्टॉक है, मार्केट के सिनेरियो में थोड़ा सा नीचे आया, अपना सपोर्ट फोर हंड्रेड का था, थोड़ा और नीचे आया, थ्री एट्टी इसका अगला सपोर्ट बन रहा था, लेकिन इसके ऊपर अब फोर एट्टीन के ऊपर इसको फोकस में डालेंगे। फोर एट्टीन के ऊपर एक क्लोज करता है, देन फोर फिफ्टी तक जाने का ट्राई करेगा और फोर फिफ्टी के ऊपर इसमें नेक्स्ट मोमेंटम आएगा। गुड स्टॉक, ओके, इस पर अपन को फोकस रखना चाहिए। मार्केट सिनेरियो अपन को नीचे मिलता है और थ्री एट्टी से लेकर थ्री सेवेंटी इसका गुड एडिंग एरिया बन जाएगा। ओके, तो सोनाटा सॉफ्टवेयर सिक्स हंड्रेड के ऊपर सिक्स थर्टी की बात करी थी, वहीं तक गया, वहाँ से रिवर्सल लिया, फिर सिक्स हंड्रेड सपोर्ट ले रहा है, तो फाइव एट्टी से लेकर सिक्स हंड्रेड इसका इंपॉर्टेंट सपोर्ट बनेगा।
Five eighty to six hundred इसका इंपॉर्टेंट सपोर्ट है और सिक्स थर्टी इसका एक प्रॉफिट बुकिंग एरिया है सिक्स थर्टी के ऊपर इसमें नेक्स्ट मोमेंटम एक्सपेक्ट कर सकते हैं ओके नेक्स्ट स्टॉक रहेगा अपना Godavari power. So Godavari power is like नीचे आ रहा है मार्केट के सिनेरियो में तीन सौ अस्सी is the support level. So तीन सौ बानवे के ऊपर अगर निकलता है मंडे को तो इसमें एक मोमेंटम आ सकता है। थ्री नाइन टू के ऊपर एक मोमेंटम आ सकता है जो कि इसको ऑलमोस्ट चार सौ दस से लेकर चार सौ पंद्रह तक ले जा सकता है okay so good stock market scenario में थोड़ा सा नीचे आ रहा है और G S P L is next stock so G S P L is like two seven five के ऊपर ही इसमें नेक्स्ट मोमेंटम आएगा। दो सौ पचहत्तर के ऊपर एक तीस मिनट की कैंडल क्लोज करता है डेली क्लोज करता है तो इसमें फोकस आ सकता है और ऑलमोस्ट दो सौ नब्बे तक फिर से ये जाने का ट्राई कर सकता है। जब भी दो सौ नब्बे से लेकर तीन सौ के ऊपर एक क्लोज करता है तब इसमें नेक्स्ट मोमेंटम आएगा और तब इसको फोकस में रखना भी चाहिए या फिर सपोर्ट पर दो सौ पचास या दो सौ साठ के आसपास मिलता है तब भी इसको फोकस में रख सकते हैं। तो सिगाची इंडस्ट्री ऊपर गया ऑलमोस्ट तीन सौ चौदह का अपना लेवल है, ऑलमोस्ट वहीं आसपास ओवर कर रहा है। अब इसका मेजर सपोर्ट जो बनेगा three hundred is a major support और जब भी तीन सौ पच्चीस के ऊपर पंद्रह से तीस मिनट सस्टेन करता है तब इसमें नेक्स्ट मोमेंटम आएगा फॉर द टारगेट ऑफ तीन सौ पैंतीस से लेकर ऑलमोस्ट तीन सौ पचास तक के टारगेट इसमें बनाए जा सकते हैं ओके तो तीन सौ पच्चीस इज़ द लेवल जिसको अपन फोकस में रखेंगे। और मैक्स हेल्थ केयर बहुत बार बोला है कि जब भी ये लेवल 460 का क्रॉस करेगा तब इसमें मेजर मेजर अपसाइड आ, आ सकता है। तो इस स्टॉक को फोकस में रखना चाहिए। काफ़ी बार इसने होल्ड किया है ये लेवल और अभी इसकी एक रेंज बनी हुई है तो जब भी इस रेंज को तोड़ता है तो एक अच्छे फोर्स से तोड़ सकता है। तो फोर सिक्सटी इज़ द लेवल जिसके ऊपर इसको फोकस में डालना चाहिए। एक क्लोज करता है फोर सिक्सटी ऊपर देन इसको फोकस में डाल सकते हैं ओके टाटा मोटर्स बात करी थी, इसमें मोमेंटम आ सकता है, रिजल्ट अच्छे हैं, ऑलमोस्ट 460 तक का टारगेट है अपना और अभी इसमें चार सौ चौवन के आसपास का लगा। अगर मार्केट वीक नहीं होता फ्राइडे को तो फ्राइडे को ये सारे लेवल्स दे देता ओके तो अभी जब भी नीचे आएगा तब फोकस में डालेंगे फोर टू एट के आसपास या फोर थ्री। अभी देख तो फिर इसमें क्या है, गैप छोड़ देते हैं ना Stocks, फिर थोड़ा सा दिक्कत हो जाती है। तो अभी इसका जो गैप फिलिंग एरिया भी बन जाएगा वही, और because four two eight is the level. अब जब तक यहाँ तक आएगा तब इसको फोकस में डाल सकते हैं ऊपर, तो फिर 460 इज़ द मेजर लेवल जहाँ पर सिर्फ प्रॉफिट बुकिंग के बारे में सोचा जा सकता है, या फिर इसके ऊपर एक क्लोज करता है तब इसमें नेक्स्ट मोमेंटम आएगा okay so Motilal Oswal is like seven hundred के ऊपर ही फोकस में डालेंगे, कोई भी रिवर्सल के साइन अभी नहीं दिए। रिजल्ट्स एवरेज से रिजल्ट आए मोतीलाल ओसवाल के, नॉट दैट ग्रेट रिजल्ट नहीं है लेकिन ठीक रिजल्ट है ओके सो जब भी सेवन हंड्रेड के ऊपर क्लोज करेगा तब इसको फोकस में डाल सकते हैं। तो Cholamandalam Cholamandalam investment is looking good, जब भी सेवन ट्वेंटी के ऊपर एक क्लोज करता है तब इसको फोकस में डाल सकते हैं for the target of seven sixty to eight hundred okay यहाँ तक इसमें eight to ten percent swing पूरे हो जाने चाहिए ओके नेक्स्ट स्टॉक रहेगा वो रहेगा अपना अनंतराज, जिसमें ऑलमोस्ट अपन 115 के आसपास फोकस में डाला, वहाँ से 125 तक गया, आपने स्विंग पूरे किए, फिर से नीचे आ रहा है, कोई रिवर्सल साइन नहीं दे रहा है। जब तक 115 के ऊपर नहीं जाएगा तब तक इसको फोकस में नहीं डालेंगे ओके अभी के लिए इसको हटाई देते हैं। GravitaINDIA is looking good, 470 के ऊपर ही फोकस में डाला था, नेक्स्ट दिन ही उसमें ऑलमोस्ट 8% मूव आया, फिर से 2% का मूव आया, तो इसमें ऑलमोस्ट अपने स्विंग पूरे हो गए हैं। जब भी 470 के आसपास दोबारा आता है तब इसको फोकस में डाल सकते हैं, ऊपर उड़ते हुए तीर लेने की कोशिश ना करें। ओके, गेल इंडिया ऑलमोस्ट फोकस में डाला था 100 के ऊपर, वहाँ से ऑलमोस्ट 3 से 4% का मूव नेक्स्ट डे ही आया, फिर नीचे आ रहा है और सपोर्ट और सपोर्ट ले रहा है, 98 का सपोर्ट था तो वहाँ पे सपोर्ट लिया। अभी जब भी 100 के ऊपर निकलता है तब इसको फिर से फोकस में डाल सकते हैं, अच्छा स्टॉक है। और मिसेस बेक्टर 480 के ऊपर जब भी एक क्लोज करता है तब इसमें नेक्स्ट मोमेंटम आएगा, 480 के ऊपर एक डेली क्लोज देन मोमेंटम आ सकता है। 450 is the major support for, for this stock. 480 के ऊपर eight to ten percent swing के लिए इसको फोकस में डाल सकते हैं। ओके, अभी देख लेते हैं कुछ इंट्राडे Stocks. सो पहला स्टॉक जो अपने इंट्राडे के लिए फोकस में रहेगा वो रहेगा अपना reliance. तो reliance को ऑलमोस्ट 2342 के ऊपर एक 5 मिनट कैंडल क्लोज होता है, अपन फोकस में डाल सकते हैं। एट टू टेन रुपीज़ का एस एल और वन डी सी टू के टारगेट लिए इसका वेट कर सकते हैं। ओके, सो आठ से दस रुपये का एस एल और वन डी सी टू के टारगेट लिए इसका वेट कर सकते हैं। ओके, सो reliance थोड़ा सा पुल बैक कर सकता है ऊपर की साइड, इसको फोकस में रख सकते हैं 2342 के ऊपर ही। ओके, सो नेक्स्ट जो अपने लिए इंट्राडे के लिए फोकस बनाना चाहिए वो रहेगा अपना, अ, एच डी एफ सी। मैंने इसको ऑलमोस्ट यहाँ पे फोकस में डाला था, जब मैंने कहा था इसमें रीटेस्टिंग आ सकती है और ऑलमोस्ट हंड्रेड, हंड्रेड पॉइंट्स वहाँ से निकल गए इसमें, लेकिन अभी इसको अपसाइड के लिए फोकस में डाल सकते हैं। 1618 के ऊपर सेवन टू एट रुपीज़ का एस एल और वन डी सी टू के टारगेट लिए इसका वेट कर सकते हैं। Okay, so H D F C bank is like थोड़ा सा ऊपर की साइड पुल बैक कर सकता है, 1618 से लेकर 1620 के ऊपर इसको फोकस में डाल सकते हैं। 7 से 8 रुपये का एस एल और वन डी सी टू के टारगेट लिए इसका वेट कर सकते हो for the intraday purpose. Okay, so next जो अपना फोकस में रहना चाहिए वो रहेगा एस्कॉर्ट से। एस्कॉर्ट इज लाइक थोड़ा सा, अ, वीक लग रहा है अभी के लिए, बिकॉज यहाँ से इसमें बाइंग हैपनिंग हुई थी, पहले यहाँ पे आया, दोबारा फिर से इसमें एक ऊपर की साइड पुल बैक आया, फिर से आ रहा है नीचे। तो जब भी 2000 के नीचे निकलता है तो इसमें एट टू टेन रुपीज़ का एस एल और वन रेशियो टू के टारगेट इसका वेट कर सकते हैं। 2000 के नीचे एक 5 मिनट कैंडल क्लोज होती है तो 8 से 10 रुपये का एस एल और वन रेशियो टू के टारगेट लिए इसका वेट कर सकते हैं। और यहाँ पे ये ऑलमोस्ट थोड़ा सा और नीचे आ सकता है। सो ये स्टॉक थोड़ा सा अपन सेलिंग के साइड रख सकते हैं। Okay, that's it. Okay, so that's it today. अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर, चैनल पर नए चैनल सब्सक्राइब जरूर करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय, सी यू।